और विधान परशत से दो दो बार सरस्वत प्रस्ताव परित हुआ और इन दोनों सरस्वत प्रस्ताव में भारती जंता पार्टी शामिल थे अगर हम इसके विधान सभा और विधान परशत से दो दो बार सरस्वत प्रस्ताव में भारती जंता प्रस्ताव में भारती जंता पार्टी शामिल थे अगर हम इसके विरोध में होते तो हम सरस्वत प्रस्ताव की में शामिल क्यों होते उसी प्रकार जारखन विधान सभा ने भी सरस्वत प्रस्ताव परित किया जिसमें भारती जंता पार्टी शामिल थे और जब मानिये प्रधान मंतिसी नरेंदर बोदीजी से और पार्टी डेलेगेशन मिलने के लिए गया तो हमने अपनी सरकार की वरिष्प मंतिसी जनक रामजुकस में शामिल किया उस डेलेगेशन की मांग थी कि बिहार के अंदर जाती जन्रणा कराई जाए तो जब अगर हम उस जन्रणा की विरोध में होते तो हम उस डेलेगेशने क्यों शामिल होते यहां तक कि हर खंड सरकार की वर से एक डेलेगेशन गया था जिसमें बीजेपी के प्रदेश के अध़क्ष श्री दिपक प्रकाष में शामिल थे और इन दोनों डेलगेशन की मांग थी कि केंदर की सरकार जाती जर्णना कराए लेकिन मित्रों जब केंदर की सरकार ने इस पस्ट कर दिया कि केंदर के लिए जाती जर्णना कराना संभव नहीं है तो राजी सरकार स्वतंत्र है, तो हम कभी भी जाती जनगर्णा की विरोध में नहीं रहें, यहां तक कि 2010 में लोग सभा में जब सामाजिक आर्थिक जाती जनगर्णा को लेकर जब भास हुई, तो स्रीबोपिनात मुंडे और स्रीखुम्दे प्रशाद यादव, इन दोनों लोगों ने सोचिय एकोनमिक का सिंसर्के अस्वत्थन में ब्यात दिया था, बीजेपी ने कभी विरोध नहीं किया था, यहां तक कि करनाटक और तेलंगणा में जब जाती जनगर्णा हुई, तो बीजेपिन इसका विरोध नहीं किया, तेलंगर्णा में समगर कुटम सरो और तिलंगाना में भी 2015 के अंदर कॉंगे सरकार के दौरान गणना हुई थे इसलिए बेबुनियाद और भ्रामक है कि भारतिंदर पार्टी जाती जन्रणा की विरोद में है उसलिए बात अलग है केंदर सरकार के लिए संभर में है करना प्रत कुछ राज्य सरकार कराना चाह तो स्वतंत्र है इसलिए बेबुनियाद और भ्रामक है कि भारतिंतर पार्टी जाती जर्णना के विरोध में है